स्टुडेंट्स आज उच पुरापासान काल से सम्मंदित कुछ सोट कुष्चन का दिन करेंगे पासान काल को उपकरणों के आधार पर तीन भागों में बाटा गया है पुरापासान, मद्यपासान और उच पुरापासान काल पुरापा साणकाल को भी उपकरणों के आधार पर पुने तीन भागों में बाट दिया गया निम्न पुरापा साणकाल, मध्य पुरापा साणकाल और उच पुरापा साणकाल पहला कोश्चन है HEMIUG के अंतिम चरण में की संस्कृति का उदे हुआ तो इसका सीतर सी उच्छ पुरापासानकाल हिम्यूग के अंतरगत पुरापासानकाल का समय वेती तुआ नेक्स्ट कुश्चन उच्छ पुरापासानकाल में किन उपकरणों की परधानता थी इसका सीतर सी बलेड पर आधारित उपकरण इस समय बनाए गए किस मानव का उदय उच्छ पुरापासानकाल में हुआ? तो इसका सीतर है D. Homo Sapiens जिसे आदूनिक मानव के नाम से जाना जाता है मानविकास के करम में रामा पिथेकस, आस्टेलो पिथेकस, होमो हैबिलस, होमो एरेक्टस और नियंडर्थल के बाद होमो सैपियन्स मानव का नंबर आता है इसका सीतर है D. Magdalian इसके उसे इस फ्रांस के मेगडेल नामक स्थान से प्राप्त हुए है इनमें Abevillie और Mehshuli जो उपकरण है उनका संबंद निम्र प्रापासानकाल से है और मोस्तारियन संस्कृती का संबंद मद्य प्रापासानकाल से है तो इसका सीतर dizить Magdalian संस्कृती का संबंद उच प्रापासानकाल से है किस थान से हड़ी की बनी मातर देवी की मूर्ती मिली है तो इसका सित्र C बेलन गाटी जो उत्तर प्रदेश में स्थित है ये उच्छ प्रापासान काल से संबन दीत है विच्छ प्रापासान काल की कोन सी विशेश्टाएं है ए हुमुसे पिन्सका उदे और बी चक्मक उद्धोग तो इसका सित्र D A और B दोनों ही उच्छ प्रापासान काल की विशेश्टाएं है नेक्स्ट कोश्चन किस काल के उपकरण ब्लेड पर बने हैं तो इसका सित्र ए उच प्रापासान काल में ब्लेड पर आधारित उपकरण बनाये गए जबकि निम्न प्रापासान काल में कोर उपकरणों की परदानता थी मद्य प्रापासान काल में फलक उपकरणों की परदान तो इसका सित्रे D, A और B ने उच्छ प्रापासान काल में नकासी और चित्रकारी दोनों का परचलन शुरू हुआ नेक्स्ट कोस्चन उच्छ प्रापासान काल का समय कितना माना गया है इसका सिर्टरह सी 40,000 से 10,000 रिशा पुरू तक का समय मुझ पुरापासान काल माना गया है विश्वयापी संदर्ब में पुरापासान काल का समय 25,000,000 वर्ष पूरू से 10,000 रिशा पुरू तक माना गया है जबकि भारत में पुरापासान काल का समय पांच लाग से दस हजार इसा पूरू तक माना गया है। यहां से बड़ी संख्या में हड़ी के उपकरण प्राप्त हुए है। इन सभी स्थानों से सुतुर मुर्ग के अंडों से बने मन के प्राप्त हुए है। पुरापासान काल के किस काल के सहल चितर भीम बेटका से प्राप्त हुए है। तो इसका सित्र D, दोलनी वोस्तो नाइस, यह स्थान चकोशलाविया देश में स्थित है, जो उच प्रापासान काल से संबन दीत है, नेक्स्ट कुश्चन, अल्थमीरा गुफा से चित्रकारी के प्रमान मिले हैं, यह कहां पर स्थित है, तो इसका सित्र C, स्पेन में स्थित और यहां से उच प्रापासान काल के सहल चितर प्राप्त हुए हैं, नेक्स्ट कुश्चन, स्पेन की अल्थमीरा गुफा के खोज किस वर्ष की गई, तो इसका सित्र है, B, 1889 C, यहां से उच प्रापासान काल के सहल चितर प्राप्त हुए हैं, नेक्स्ट कुश्चन, स्प इसका सितर A. 1868 में इसका उदाय उच्प्रापासानकाल में हुआ इसका सितर C. प्रांस ये फ्रांस में स्थित है गुभाऊं में चितर बनाने की शुरुआत किस काल से शुरू हुई तो इसका सित्र B उँच प्रापा सानकाल से गुफाओं चितर بنाने की सुरुआत हुई भीम बेट का और स्पेन की अल्थमीरा नाम गुफाओं से उँच प्रापा सानकाल के सेल चितर परप्त हुए है नेक्स्ट कोश्चन बहुरंगी बैसे का चित्र कहां से प्राप्त हुआ है तो इसका सित्र डी अल्तमीरा गुफा से जो स्पेन में स्थित है यहां से बहुरंगी बैसे का चित्र मिला है एक बैसा जो बैठी उमिद्रा में दिखाया गया है उसमें अनेक रंगों का परियोग किया गया है नेक्स्ट कोश्चन उच्छ प्रापासान काल में किसकी सायता से उपकरण बनाए गए थे तो इसका सीटर C, ब्लेड आधारित उपकरण इस काल की विशेशता थी नेक्स्ट कोश्चन निमलिकित में से कौन सी संस्कृति का संबंद उच्छ प्रापासान काल से है इसका सीटर D, उप्रोक्त सभी उच्छ प्रापासान काल से संबंदित संस्कृतियां हैं इन सभी के परमान फ्रांस से प्राप्त हुए हैं A. ओरिगनेशियन संस्कृति के प्रमाण फ्रांस के ओरिगनौक नामक स्थान से प्राप्त हुए B. सालूत्रियन इसके प्रमाण फ्रांस के ले सालूत्रे नामक स्थान से प्राप्त हुए है और ट्री मग्दालियन इसके परमाण फ्रांस के मेगडेलीन नामक स्थान से प्राप्त हुए हैं तो ये सभी उच प्रापासान कालीन संस्कृतियां हैं इन सभी से बलेड आधारी तुपकरण प्राप्त हुए हैं और इगनेशियन संस्कृति के परमान किस देश के और इगनोक नामक स्थान से प्राप्त हुए हैं। बहुरंगी बहसे का चितर किस मुद्रा में बनाया गया है। इन चितरों में तीन आगे और एक पीछे रेंडियर दिखाया गया है और बाकी जो रेंडियर दिखाया गया हैं। के केवल सींग और पैर रेखाओं के दुआरा पर दर्शित किये गये हैं। निमलिखित में से कौन सा स्थान उच प्रापासान काल से संबन दीत है। इन सबी स्थानों से उच प्रापासान काल के प्रमान प्राप्त हुए हैं। नेक्स के pursue उच प्रापासान काल की किस ओदोगिक संस्कृती में पूरुन विकास हुआ। तो इसका स्uitoर सी मकडलीन संसकृती और इगनेशियन, सालिय।्रियन और मकडलीन ये उच प्रापासान कालीन संस्कृतियां हैं। फ्रांस से इनके प्रमान प्राप्त हुए हैं ये सभी ब्लेड आधारित संस्कृतियां हैं ब्लेड आधारित उपकरण यहां से प्राप्त हुए हैं नेक्स्ट कॉस्चन उच प्रापासान काल में किस ओजार का प्रियोग किया जाता था ए ब्यूरिन, बी स्क्रेपर अथवा खुर्चनी और शी बोरर अथवा बेदक तो इन सभी ओजारों का प्रियोग उच प्रापासान काल में किया जाता था इसका सित्र डी उप्रोक्त सभी नेक्स्ट कॉस्चन किस थान से गोडे की अस्थियों के अउसेस प्राप्त हुए हैं तो इसका सित्र ए सालुत्तर यह हैं फ्रांस में स्थित है नेक्स्ट कॉस्चन स्पेन की अल्तमीरा गुफा से किस संस्कृति के गुफा चितर प्राप्त हुए हैं A. क्रोमेगनन मानव इसके अउसेस 1868 में फ्रांस से प्राप्त हुए B. संसलाद मानव इसके अउसेस 1888 में संसलाद से प्राप्त हुए जो फ्रांस में है C. ग्रिमाल्डी जो इटली में है इसके अउसेस 1901 में प्राप्त हुए डी कॉम्ब का पेल मानव इसके अवसेश फ्रांस से 1909 में प्राप्त हुए तो ये सभी मानव होमो सेपियन साखा से है इसका सीतर है ये उपरोक्त सभी स्टुडेंट्स ये थे उच प्रापासान काल से सम्मंदित कुछ सोट कुश्चन थैंक्यू